हेलो साथियों, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके सामने एक नई क्लास की शुरुआत करने जा रहा हूं, जो आपकी अपनी प्यारी सी क्लास होगी, जिसका पहला क्लास आज मैं लेकर आया हूं राजस्थान के अति महत्वपूर्ण जीके के प्रश्नों की। ये सभी कंपटीशन के लिए काम करेगा, इसमें प्रश्नों का भंडारा फूटेगा। देखिए, मैं कुछ प्रश्न लिख के लेकर आया हूँ बहुत अच्छी तरीके से, और आपको ये पीडीएफ के रूप में टेलीग्राम पे अवेलेबल करवा दूंगा। तो इसी के साथ आप जुड़े रहना एंड तक। तो इसमें मैं आपको पूरा कंप्लीट जीके करवाऊंगा राजस्थान के सभी कंपटीशन के हिसाब से, तो आप एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न कहता है आपको, पहला प्रश्न कहता है कि काला संगमरमर कहाँ का प्रसिद्ध है। पहला ऑप्शन इसमें दिया है आमेर, दूसरा दिया आपका सांगानेर, तीसरा दिया भैंसलाना, चौथा दिया चौमू। तो इसमें आपको व्याख्या सहित हल करवाया जाएगा। काला संगमरमर कहाँ का प्रसिद्ध है, लेकिन पहला ऑप्शन क्या दिया आमेर। आमेर में क्या क्या प्रसिद्ध है बता देता हूँ। आमेर में देखिए, एक तो पर्यटक स्थल प्रसिद्ध है, पर्यटक स्थल प्रसिद्ध है, ठीक है। और दूसरा यहाँ पे बात करें तो जयगढ़ और आमेर का मेल प्रसिद्ध है, जयगढ़ और आमेर का मेल है जो प्रसिद्ध है। इसके बाद आगे की बात करें तो जयपुर जब स्थापना नहीं हुई थी उससे पहले आमेर एक, आमेर एक क्या था, राज्य था, आमेर एक राज्य था। अब दूसरा सांगानेर, तीसरा भैंसलाना। सांगानेर का क्या प्रसिद्ध है, सांगानेर का भी इसी टाइप से प्रसिद्ध है। हैंड पेपर उद्योग है यहाँ का प्रसिद्ध है, हैंड पेपर उद्योग। उसके बाद यहाँ की बात करें रंगाई छपाई की, रंगाई छपाई की विश्व प्रसिद्ध केंद्र है यहाँ पे। और उसके बाद यहाँ पे बात करें भैंसलाना, तो काला संगमरमर के लिए भैंसलाना यहाँ पे उत्तर होगा। और ये भैंसलाना है जो जयपुर जिले में आता है, जयपुर जिले में आता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है, अगला प्रश्न कहता है कि अगला प्रश्न कहता है एशिया का सबसे बड़ा मीटर गेज कौन से जंक्शन का है। तो एशिया का सबसे बड़ा मीटर गेज है जो है आपके फुलेरा जंक्शन का। इसमें दूसरे की बात करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ से 117 ट्रेन करीबन डेली की आना जाना करती है। यहाँ से 117 ट्रेनों का आना जाना रहता है। ये सबसे एशिया का बड़ा मीटर गेज है। इसके बाद प्रश्न अगले की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है राजस्थान के किस स्थान में मीठे प्याज प्रसिद्ध है। राजस्थान के किस स्थान के मीठे प्याज प्रसिद्ध है। राजस्थान के गोंदी के जो मीठे प्याज है वो प्रसिद्ध है।
ठीक है, इसके अगले प्रश्न की बात करें, अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न कहता है राजस्थान का प्रथम कैंसर अस्पताल कहाँ खोला गया था? राजस्थान का प्रथम कैंसर अस्पताल कहाँ खोला गया था? तो इसमें हम बात करते हैं, पहला ऑप्शन है जयपुर, दूसरा है पाली, तीसरा सवाई माधोपुर, चौथा है जोधपुर। तो इसमें जो उत्तर होगा जो होगा जयपुर। जयपुर में पहला अस्पताल है जो खोला गया था। इसके बाद अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है कांच की हवेली कहाँ की प्रसिद्ध है? कांच की हवेली कहाँ की प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन है जयपुर, दूसरा जोधपुर, तीसरा दौसा और चौथा है अलवर। तो इसमें आपका उत्तर होगा जो होगा जयपुर। इसके अगले प्रश्न की बात करते हैं तो अगला प्रश्न कहता है कि अढ़ाई पाव की रजाई किस जिले की प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन चित्तौड़गढ़, दूसरा राजसमंद और तीसरा जयपुर, चौथा नागौर। इसमें आपका उत्तर होगा जो जयपुर का होगा। जयपुर की है अढ़ाई पाव की रजाई प्रसिद्ध है। जयपुर की क्या है? चुंदड़ी प्रसिद्ध है, चुंदड़ी प्रसिद्ध है। और इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है राजस्थान के कौन से जिले में जंतर मंतर की वेधशाला स्थित है? राजस्थान के कौन से जिले में जंतर मंतर की वेधशाला स्थित है? पहला ऑप्शन है जयपुर, दूसरा उदयपुर, तीसरा जोधपुर, चौथा कोटा। तो इसमें आपको उत्तर होगा जो होगा ए, जयपुर। जयपुर का है। वेधशाला किसने बनवाई? वेधशाला का निर्माण है, निर्माण है जो किसने करवाया था? जरा सा कमेंट में बता दीजिए, तब तक मैं बता देता हूँ। सवाई जय सिंह ने यहाँ पे, सवाई जय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था और सत्रह सौ, सत्रह सौ अठारह ईस्वी में, सत्रह सौ अठारह ईस्वी में इसका निर्माण करवाया गया था। इसको यूनेस्को द्वारा, यूनेस्को द्वारा, यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया था 2010 में। 2010 में इसको विश्व धरोहर सूची में शामिल कर लिया गया था। इसके आगे की बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कहता है राजस्थान का प्रथम मुस्लिम महिला छात्रावास किस जिले में स्थित है? पहला ऑप्शन है जयपुर, दूसरा सीकर, तीसरा झालावाड़, चौथा करौली। तो इसमें हम बात करते हैं यहाँ पे जो जयपुर ऑप्शन है ये आपका आंसर होगा। देखिए साथियों, मैं आज सबसे ज़्यादा प्रश्न है जो जयपुर ज़िले के ही लेकर आया हूँ। हम जिले वाइज क्रम वाइज पढ़ते जाएंगे, साथ में आपको मैं बताता जाऊंगा कल मैं कौन से टॉपिक की क्लास लेके आने वाला हूँ। तो इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगले प्रश्न की बात करते हैं, जैन निवास उद्यान राजस्थान के किस जिले में स्थित है? पहला ऑप्शन जयपुर, दूसरा नागौर, तीसरा जोधपुर और चौथा बीकानेर। तो इसी में आपका उत्तर होगा जो होगा जयपुर। जयपुर जिले में है जो जैन निवास उद्यान राजस्थान के जयपुर जिले में स्थित है। इसी के बाद अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है जयपुर में जल महल किस जिले में स्थित है? पहला ऑप्शन है मानसागर, दूसरा फतेह सागर, तीसरा फाई सागर, चौथा गेब सागर। तो इसमें आपको मानसागर है कौन से जिले में? मानसागर है जो कौन से जिले में बताना आपको, मानसागर में बताता हूँ आपको। यहाँ पे जो है जयपुर जिले में स्थित है मानसागर है, जो मानसागर झील है जो जयपुर जिले में है, और फतेह सागर झील है वो झील है आपकी उदयपुर जिले में, उदयपुर में, और फाई सागर है अजमेर में है, और गेब सागर है, गेब सागर है आपकी डूंगरपुर में। तो इसका उत्तर क्या होगा? जयपुर में। तो जयपुर जिले में ही, जयपुर की मानसागर झील है तो इसमें है आपका। उसके बाद अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न कहता है राजस्थान का प्रथम राजकीय संग्रहालय कहाँ? राजस्थान का प्रथम राजकीय संग्रहालय है। पहला है मेहरान फोर्ट म्यूजियम, दूसरा गंगा गोल्डन जुबली म्यूजियम, तीसरा करणी संग्रहालय, चौथा अल्बर्ट हॉल। तो इसमें आपका आंसर होगा जो होगा पहला ऑप्शन का बता देता हूँ, मेहरान फोर्ट म्यूजियम ये जोधपुर में है, गंगा गोल्डन जुबली म्यूजियम ये आपका बीकानेर में है, और करणी संग्रहालय ये आपका कौन से जिले में है? ये आपका बीकानेर में ही है, बीकानेर में ही है इसी का। और साथ ही मैं इसके बारे में और जानकारी बता देता हूँ। जूनागढ़ किले में, जूनागढ़ किले में गंगा निवास में स्थित है, जूनागढ़ किले के गंगा निवास में स्थित है। और चौथा और लास्ट अल्बर्ट हॉल, इसका फुल नाम है Prince, Prince Albert museum, Prince Albert museum. तो इसका सही आंसर होगा जो होगा डी। और इसका जो निर्माण है अठारह सौ छिहत्तर राम सिंह द्वारा करवाया गया था। इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है हवा महल का निर्माण कब हुआ था? हवा महल का पहला ऑप्शन है सत्रह सौ निन्यानवे, दूसरा अठारह सौ निन्यानवे, तीसरा सत्रह सौ बयालीस, चौथा पंद्रह सौ बासठ ईस्वी। तो इसी में आपका उत्तर होगा जो होगा सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में किसके द्वारा करवाया गया था? सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में संपन्न हुआ था। क्या हुआ था? संपन्न, संपन्न हुआ था। इसी के बाद बात करते हैं, इसी के बाद बात करते हैं महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने, महाराजा सवाई प्रताप सिंह ने बनवाया था। और ये कहाँ पे है? जयपुर में, ये जयपुर में है। इसी के बाद इसका वास्तु कलाकार कौन है? लालचंद उस्ताद, लालचंद उस्ताद। ठीक है, इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है गुड़िया संग्रहालय किस जिले में स्थित है? गुड़िया संग्रहालय किस जिले में स्थित है? पहला ऑप्शन है जयपुर, दूसरा जोधपुर, तीसरा कोटा, चौथा बूंदी। तो इसमें इसका आंसर होगा जो होगा जयपुर। जयपुर जिले में स्थित है और इसका निर्माण उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में करवाया गया था, शुरू किया गया था। ठीक है, इसी के बाद अगले प्रश्न की बात करवाइए। अगले प्रश्न कहता है बाणगंगा नदी का उद्गम कौन से जिले में होता है? बाणगंगा नदी, पहला ऑप्शन जयपुर, दूसरा भरतपुर, तीसरा दौसा, चौथा धौलपुर। बाणगंगा नदी का उद्गम है जो भरतपुर जिले में होता है, भरतपुर जिले में होता है। भरतपुर का इसकी नदी की लंबाई है 380 किलोमीटर, 380 किलोमीटर लंबाई है नदी की। इसी के साथ इसी के साथ आगे की बात करते हैं तो गन्ना पक्षी अभ्यारण्य, गन्ना पक्षी अभ्यारण्य है, इसी अभ्यारण्य में ये नदी गुजरती है और साथ ही में ये गन्ना अभ्यारण्य में रहती है नदी। और साथ ही में बाणगंगा का दूसरा नाम है जो अर्जुन की गंगा, अर्जुन की अर्जुन की गंगा नदी कहलाती है। ठीक है, इसी के साथ अगला प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है कि जोधपुरा सभ्यता कौन सा जिले में स्थित है? जोधपुरा सभ्यता कौन सा जिले में स्थित है? जोधपुरा सभ्यता पहला ऑप्शन जयपुर, दूसरा टोंक, तीसरा बूंदी, चौथा दौसा। तो इस जोधपुरा सभ्यता है वो जयपुर में है, कहीं कंफ्यूजन नहीं हो जाए, जोधपुर नाम है तो जोधपुरा सभ्यता जोधपुर में होगा, ये नहीं होगा, जयपुर में है। और ये कोटपुतली तहसील का है, कोटपुतली तहसील में है और, और साथ में साबी नदी के किनारे है। इतना तक मैंने बता दिया है। इसके साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न कहता है जयपुर जिले को अन्य किस कितने जिले स्पर्श करते हैं? चार, पाँच, छः, सात, चार ऑप्शन दे रखे हैं। तो इसमें आपका उत्तर होगा जो होगा सात। सात जिले स्पर्श करते हैं। सात जिले कौन कौन से? पहला है अजमेर, अजमेर, दूसरा टोंक, दूसरा टोंक, तीसरा सवाई माधोपुर, सवाई माधोपुर और साथ ही में दौसा और, और अलवर, अलवर, ठीक है। अलवर के बाद बात करते हैं सीकर और सीकर और नागौर। ये सात जिले हैं जो जयपुर जिले को स्पर्श करते हैं, मतलब टच करते हैं, सीमा मिलती है। इसी के साथ आगे की बात करते हैं अगले प्रश्न की। अगला प्रश्न कहता है जयपुर का बदनाम शासक, जयपुर का बदनाम शासक किसे कहते हैं? तो इसका पहला ऑप्शन है ईश्वरी सिंह, दूसरा जगत सिंह, तीसरा सवाई माधो सिंह, माधो सिंह, तीसरा बिहारी मल। तो इसका उत्तर होगा जो होगा जगत सिंह। जगत सिंह का इतिहास आपने पढ़ लिया होगा, किस कारण से कहते हैं इसी को, ठीक है। इसी के बाद अगले प्रश्न की बात करते हैं।
जयपुर को किस उपनाम से जाना जाता है? जयपुर को किस उपनाम से जाना जाता है? जयपुर के जितने ही उपनाम हैं वो सारे रट लेना आपको। पहला ऑप्शन है राजस्थान का नागपुर, दूसरा बी है स्टॉकलैंड और तीसरा वाइट सिटी, चौथा भारत का पेरिस। तो इसमें आपको पता होगा राजस्थान का नागपुर किसे कहते हैं? राजस्थान का नागपुर झालावाड़ को कहते हैं। दूसरा ऑप्शन है राजस्थान का स्टॉकलैंड, स्टॉकलैंड अलवर को कहते हैं। तीसरा ऑप्शन वाइट सिटी उदयपुर को कहते हैं। चौथा भारत का जो पेरिस है उसको जयपुर कहते हैं। इसी के साथ जो भारत के अन्य नाम है, भारत के क्या सॉरी जयपुर के उपनाम अन्य है वो भी बता देता हूँ। वैभव नगरी, वैभव नगरी। इसी के साथ अगली बात करते हैं तो रंग श्री, रंग श्री, रंग श्री के दीप, तीसरा नाम रत्नों व आभूषणों की नगरी या रत्नों व आभूषणों की मंडी। इसी के बाद आगे की बात करते हैं island of glory, island of glory, pink city और पूर्व का पेरिस कहो चाहे भारत का पेरिस कहो, सेम ही बात है। इसी के साथ पन्ना नगरी भी इसका उपनाम है, पन्ना नगरी। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न क्या कहता है? अगला प्रश्न कहता है कि जयपुर जिले की आकृति, जयपुर जिले की आकृति क्या है? अर्धचंद्राकार, बत्तख की समान, पानी की सुराही के समान, धनुषाकार। देखिए अर्धचंद्राकार है जो सीकर की आकृति है, बत्तख के समान है जो धौलपुर व करौली की है, धौलपुर व करौली की है, और पानी की सुराही के समान है जयपुर की होगी। इसका आंसर सी होगा, धनुषाकार है जो दौसा की है। इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न कहता है, अगला प्रश्न कहता है छोटी तीज महोत्सव किस जिले का प्रसिद्ध है? पहला ऑप्शन जयपुर, दूसरा दौसा, तीसरा चित्तौड़गढ़ और चौथा बारां। साथ ही में बात करते हैं छोटी तीज है जो जयपुर की प्रसिद्ध है, इसी को कजली तीज भी कहते हैं, कजली तीज भी कहते हैं। ठीक है, इसी के साथ अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला एंड लास्ट, शीतला माता का मंदिर जयपुर जिले में किस स्थान पर प्रसिद्ध है? पहला चाकसू, दूसरा सांगानेर, तीसरा अचरोल और चौथा कुकसू। तो इसी में बात करते हैं चाकसू जिले, चाकसू की है जो गांव है, यहाँ पे शीतला माता का मंदिर है और ये सील डूंगरी पर स्थित है, ये सील डूंगरी पर स्थित है। ठीक है, इसी का मेला है जो चैत्र, चैत्र कृष्ण अष्टमी को, चैत्र कृष्ण अष्टमी, चैत्र कृष्ण अष्टमी को भरता है। ठीक है, इसी के साथ अगले की बात करते हैं कि कल क्लास होगी जो वन लाइनर प्रश्नों की होगी, उसी में मैं आपको बता दूंगा कि कौन कौन से टॉपिक पढ़ना है। देखो उपनाम जितने की भारत के, राजस्थान के उपनाम है, जैसे काला का, हाथी का, इसी टाइप से जो भी उपनाम है वो पढ़ के आना। और वन लाइनर प्रश्नों की मैं क्लास लेकर आऊँगा और इसी की पीडीएफ है जो मैं टेलीग्राम पे डाल दिया करूँगा, ताकि आप उसी टेलीग्राम से जुड़ के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ, या फिर टेलीग्राम पे सर्च करना or jaat नाम से, आपको वहाँ पे टेलीग्राम मिल जाएगा। or jaat मोटिवेशन, उसमें पच्चीस सौ लगभग कैंडिडेट जुड़े हुए हैं, तो आप भी जुड़ जाइए, उसमें ये पीडीएफ प्राप्त कीजिए और अच्छे से पढ़ाई कीजिए। और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना नए हैं तो, और जल्दी लाख सब्सक्राइब होने वाले हैं। Thank you, thank you so much.